नमस्कार, आप देख रहे हैं divyahimachaltv. मैं हूं आपके साथ वंशिता शर्मा। पेश है आप सभी के लिए आज का न्यूज बुलेटिन। शुरुआत करेंगे मेन हेडलाइंस के साथ। सुक्खू की चेतावनी, नब्बे दिन में हो भर्ती घोटाले की जांच वरना आंदोलन छेड़ेगी कांग्रेस। प्रतिभा सिंह का बड़ा बयान, पेपर लीक मामले में आंदोलन करेगी कांग्रेस। राजीव गांधी की बदौलत आई देश में I T क्रांति, पुण्यतिथि पर श्रद्धा सुमन अर्पित। थप्पड़ कांड में विधानसभा उपाध्यक्ष के खिलाफ राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग को शिकायत। प्रोफेसरों ने दी उग्र आंदोलन की चेतावनी, रोजाना करेंगे दो घंटे हड़ताल। पदोन्नति के महीने बाद भी प्रिंसिपल को नहीं दी गई नए स्टेशन की जानकारी। शिक्षण संस्थानों से तीन किलोमीटर के दायरे में नहीं लगेंगे मोबाइल टावर। अब बढ़ेंगे विस्तृत समाचारों की ओर।
एच पी एम सी लाई है सस्ते दामों पर शुद्ध उत्पाद सिर्फ आपके लिए, जो कि रोग प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाएगा, हर जन को स्वस्थ बनाएगा। स्वस्थ himachal H P M C का उद्देश्य।
पुलिस भर्ती का पेपर लीक हुआ और मामला उजागर हो गया। इससे पहले पता नहीं प्रदेश सरकार के कार्यकाल में जो भर्तियां हुई हैं उनमें कितनों के पेपर लीक हुए होंगे। ये आरोप हिमाचल प्रदेश कांग्रेस चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष व सदस्य टिकट आवंटन कमेटी सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बड़सर विधानसभा के खज्जियां में हुई जनसभा के दौरान लगाए हैं। देखिए ये रिपोर्ट।
पुलिस भर्ती का पेपर लीक हुआ और मामला उजागर हो गया। इससे पहले पता नहीं प्रदेश सरकार के कार्यकाल में जो भर्तियां हुई हैं उनमें कितनों के पेपर लीक हुए होंगे। यह आरोप हिमाचल प्रदेश कांग्रेस चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष व सदस्य टिकट आवंटन कमेटी सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बड़सर विधानसभा के खज्जियां में हुई जनसभा के दौरान लगाए हैं। उन्होंने कहा, सरकार के साढ़े चार साल में हुई भर्तियों की भी जांच होनी चाहिए। उन्होंने एक बार फिर दोहराया कि सरकार ने सी बी आई की जांच तो बिठा दी है, लेकिन ऐसा ना हो कि इसे चुनावों तक खींचा जाए। उन्होंने मांग की कि यह जांच नब्बे दिन के भीतर पूरी की जानी चाहिए। सरकार जांच रिपोर्ट को विधानसभा के पटल पर रखे, अन्यथा कांग्रेस प्रदेश भर में सड़कों पर उतरेगी। सुक्खू ने कहा कि भर्तियों में धांधलियां हो रही हैं तो ई वी एम से चुनावों पर कैसे विश्वास कर लिया जाए। कहा कि सरकारी नौकरियों के पेपर लीक हो रहे हैं, कहीं ई वी एम में भी धांधली ना हो, इसके लिए पायलट आधार पर नगर निगम शिमला के चुनाव बैलेट पेपर पर करवाए जाएं। उन्होंने कहा कि हमारी भाजपा की डबल इंजन सरकार से मांग है कि विधानसभा चुनावों में पचास फीसदी के फॉर्मूले से ई वी एम और बैलेट पेपर से चुनाव करवाए जाएं।
पुलिस भर्ती का पेपर लीक मामले में उन हजारों बेरोजगारों के साथ खिलवाड़ हुआ है जिन्होंने कड़ी मेहनत की थी और नौकरी की आस लगाए बैठे थे। जब विपक्ष इस मामले को उठा रही है तो मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि विपक्ष मामले को बेवजह तूल दे रहा है। जिला हमीरपुर के बड़सर विधानसभा क्षेत्र के दौरे पर पहुंची प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने मुख्यमंत्री द्वारा पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में विपक्ष पर बेवजह तूल देने के बयान पर खेद जताया। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
पुलिस भर्ती का पेपर लीक में उन हजारों बेरोजगारों के साथ खिलवाड़ हुआ है जिन्होंने कड़ी मेहनत की थी और नौकरी की आस लगाए बैठे थे। जब विपक्ष इस मसले को उठा रहा है तो मुख्यमंत्री कह रहे हैं विपक्ष मामले को बेवजह तूल दे रहा है। जिला हमीरपुर के बड़सर विधानसभा क्षेत्र पर पहुंची प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने मुख्यमंत्री द्वारा पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में विपक्ष पर बेवजह तूल देने के बयान पर खेद जताया। उन्होंने कहा, कांग्रेस पार्टी के ही दबाव के चलते प्रदेश सरकार ने इस मामले की जांच सी बी आई को सौंपी है। पी सी सी अध्यक्ष ने सरकार को घेरते हुए कहा कि पेपर लीक मामला उजागर होने के बाद से पुलिस महानिदेशक आज तक सामने नहीं आ रहे हैं। जनता के सामने न आकर वे छुट्टी लेकर बाहर घूम रहे हैं, जो कि बड़े शर्म की बात है। उन्होंने कहा, सरकार को इस मामले में उन पर भी कार्रवाई करनी चाहिए थी। उन्होंने कहा कि बेरोजगारों को न्याय दिलाने के लिए युवा कांग्रेस धरने प्रदर्शन कर रही है और डी जी पी की गिरफ्तारी की मांग कर रही है। प्रतिभा सिंह ने कहा, सरकार ने इस मामले में युवाओं को ठगने का काम किया है, जिसे पार्टी सहन नहीं करेगी और अगर दोषियों को जल्द पकड़ा नहीं जाता है तब तक पार्टी आंदोलन करने से भी गुरेज नहीं करेगी।
प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने आज कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन में देश के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की इकतीसवीं पुण्यतिथि पर उन्हें याद करते हुए अपने श्रद्धा सुमन अर्पित किए। नेताओं ने उनके छाया चित्र पर पुष्प अर्पित करते हुए देश के लिए किए गए उनके उल्लेखनीय कार्यों को याद किया। वक्ताओं ने कहा कि स्वर्गीय राजीव गांधी की सोच का ही परिणाम है जो आज हम I T के आधुनिक युग में पहुंचे हैं। उन्होंने कहा कि देश में I T क्रांति उन्हीं की देन है।
प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने आज कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन में देश के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की इकतीसवीं पुण्यतिथि पर उन्हें याद करते हुए श्रद्धा सुमन अर्पित किए। नेताओं ने उनके छायाचित्र पर पुष्प अर्पित करते हुए देश के लिए किए गए उनके उल्लेखनीय कार्यों को याद किया। वक्ताओं ने कहा, स्वर्गीय राजीव गांधी की सोच का ही परिणाम है जो आज हम I T के आधुनिक युग में पहुंचे हैं। उन्होंने कहा, देश में I T क्रांति उन्हीं की ही then है। वक्ताओं ने कहा, राजीव गांधी ने पंचायती राज संस्थाओं के सुदृढ़ीकरण के लिए व्यापक अधिकार दिए। अठारह साल के युवाओं को वोट का अधिकार दिया। साथ ही उन्होंने देश में राजनैतिक सुधार की दिशा में एंटी डिफेक्शन कानून को लागू किया। वक्ताओं ने कहा, यह देश राजीव गांधी के कार्यों को हमेशा याद रखेगा।
उन्होंने कहा कि देश की एकता और अखंडता के लिए राजीव गांधी का बलिदान कांग्रेस कभी नहीं भुला सकती। उनके दिखाए रास्ते पर चलते हुए कांग्रेस को देश की एकता और अखंडता के प्रति समर्पित रहना है। यही राजीव गांधी के लिए कांग्रेस की सच्ची श्रद्धांजलि होगी।
T M T plus water tank की दीवारें मोटी परत की होने के कारण मजबूत होती हैं, जिसकी वजह से एक्सट्रीम सर्दी या गर्मी में भी वाटर टैंक को कोई नुकसान नहीं पहुंचता।
विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज द्वारा स्कूल में एक छात्र पर थप्पड़ मारने के मामले में विपक्षी दल कांग्रेस ने मोर्चा खोल दिया है। पूर्व राज्य बाल संरक्षण आयोग की अध्यक्ष और कांग्रेस की प्रवक्ता किरण धांटा ने इसकी शिकायत राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष को दे दी है और इस मामले में विधानसभा उपाध्यक्ष के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। देखें क्या है पूरा मामला। विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज द्वारा स्कूल में एक छात्र पर थप्पड़ मारने के मामले में विपक्षी दल कांग्रेस ने मोर्चा खोल दिया है। पूर्व राज्य बाल संरक्षण आयोग की अध्यक्ष और कांग्रेस की प्रवक्ता किरण धांटा ने इसकी शिकायत राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष को दी है और इस मामले में विधानसभा उपाध्यक्ष के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। कांग्रेस प्रवक्ता किरण ने कहा कि विधानसभा के उपाध्यक्ष हंसराज ने स्कूल में औचक निरीक्षण के दौरान जिस तरह से बच्चों के साथ दुर्व्यवहार किया और एक बच्चे पर हाथ उठाया है, वह दुर्भाग्यपूर्ण है। वह जनता के चुने हुए प्रतिनिधि हैं और विधानसभा उपाध्यक्ष भी हैं। इस तरह उनकी ये हरकत शर्मनाक है। स्कूलों में उन्हें व्यवस्थाएं देखनी चाहिए और उन्हें अगर कोई कमी है तो उसे दूर करना चाहिए, लेकिन इस तरह से बच्चों को मारना किसी भी सूरत में सहन नहीं किया जा सकता है। कांग्रेस ने विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज के खिलाफ राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग में शिकायत की है। उन्होंने कहा कि बच्चों को स्कूल में मारना कानूनी जुर्म है। ऐसे में इसकी शिकायत राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष को की गई है और उनको वीडियो भी भेजा गया है। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिक्षक कल्याण संघ ने सरकार द्वारा शिक्षकों को यू जी सी वेतनमान न देने के खिलाफ आंदोलन का फैसला लिया है। विश्वविद्यालय में हपुटवा की एक आपात बैठक में फैसला लिया गया है कि सभी शिक्षक अपनी मांग के समर्थन में रोज दो घंटे की गेट मीटिंग कर रोष जताएंगे। देखिए ये रिपोर्ट। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिक्षक कल्याण संघ ने सरकार द्वारा शिक्षकों को यू जी सी वेतनमान न देने के खिलाफ आंदोलन का फैसला लिया है। विश्वविद्यालय में हपुटवा की एक आपात बैठक में फैसला लिया गया कि सभी शिक्षक अपनी मांग के समर्थन में रोज दो घंटे की गेट मीटिंग कर रोष जताएंगे। इस दौरान वह कोई भी काम नहीं करेंगे। महासचिव जोगिंदर सकलानी ने बताया कि यदि सरकार ने शिक्षकों की मांग को पूरा नहीं किया तो आंदोलन को और उग्र रूप दे दिया जाएगा।
बैठक में नौकरशाही द्वारा शिक्षक विरोधी रवैया अपनाने की कड़ी निंदा की गई। बैठक में फैसला लिया गया कि यू जी सी वेतनमान शीघ्र जारी नहीं होने पर विश्वविद्यालय के शिक्षक उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन नहीं करेंगे। सभी राज्यों ने नए वेतनमान को लागू कर दिया है, लेकिन himachal के शिक्षण संस्थानों में अभी तक इसे लागू नहीं किया गया है। दिल्ली के deputy chief minister Manish Sisodia के शिक्षा पर दिए बयान को लेकर सरकार पूरी तरह तिलमिला गई है। उन्होंने चुनौती दी थी कि himachal का शिक्षा ढांचा ठीक नहीं है और अगर है तो himachal के शिक्षा मंत्री उनसे खुले मंच पर बहस करवा ले। मगर देखा जाए तो सिसोदिया ने कोई गलत बयान नहीं दिया था। देखें कैसे यहाँ शिक्षा विभाग के आदेश महीनों तक लटके रहते हैं। प्रदेश के सरकारी स्कूलों में कार्यरत दो सौ एक मुख्य अध्यापक व चौसठ प्रवक्ताओं को शिक्षा विभाग द्वारा तीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को प्लेसमेंट पर प्रधानाचार्य तो बना दिया गया, लेकिन आज बाईस दिन बीत जाने के बाद भी उनको पदोन्नति के लिए किस स्थान पर कार्यभार ग्रहण करना है, ये आदेश शिक्षा विभाग नहीं दे पाया है। himachal राजकीय अध्यापक संघ के प्रदेशाध्यक्ष नरेश महाजन का कहना है कि इन अध्यापकों को पहले पदोन्नति के लिए काफी लंबा इंतजार करना पड़ा, उसके बाद अब कार्यभार स्थान न मिलने पर इनकी मुश्किलें और बढ़ गई हैं। विभाग ने आनन फानन में पदोन्नति तो कर दी, लेकिन बाईस दिन बीत जाने के बाद भी इनको स्थान न दे पाना विभाग की सुस्त कार्य प्रणाली को दर्शाता है, जिसका खामियाजा प्लेसमेंट पर तैनात किए गए प्रधानाचार्य को भुगतना पड़ रहा है। शिक्षा जगत के इतिहास में ये पहला मौका है जब पदोन्नति तो कर दी गई, लेकिन नियुक्ति स्थान नहीं दे पाए। इसे शिक्षा विभाग की पदोन्नति के लिए पूर्व योजना में कमी का संकेत देता है। शिक्षा विभाग ने अपने कुछ चहेतों को पदोन्नत करने के लिए ये सूची तीस अप्रैल को जारी की और ये तीन अध्यापक उस सूची में स्थान पाकर अपना कार्यभार ग्रहण करने के बाद उसी दिन सेवानिवृत्त हो गए। शेष बचे हुए दो सौ बासठ प्लेसमेंट पर तैनात हुए प्रधानाचार्य को आज दिन तक विभाग कार्यस्थान नहीं दे पाया है। शिक्षा विभाग में लगभग तीन सौ वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला बिना प्रधानाचार्य के चल रहे हैं, लेकिन विभाग फिर भी प्लेसमेंट पर लगाए प्रधानाचार्य को स्थान नहीं दे पा रहा। प्रदेश के शिक्षण संस्थानों के भवनों की छत पर मोबाइल टावर नहीं लगेंगे। उच्च शिक्षा विभाग ने इस बारे में सभी स्कूलों को निर्देश जारी किए हैं। देखते हैं क्या खास है इन निर्देशों में। प्रदेश के शिक्षण संस्थानों के भवनों की छत पर मोबाइल टावर नहीं लगेंगे। उच्च शिक्षा विभाग ने इस बारे में सभी स्कूलों को निर्देश जारी किए हैं। इसमें कहा गया है कि स्कूलों के तीन किलोमीटर के दायरे में मोबाइल टावर लगाने पर पूरी तरह से प्रतिबंध रहेगा। राज्य सरकार के सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग के निर्देशों का हवाला दिया गया है।
विभाग ने जिला उपनिदेशकों से ऐसे स्कूलों की सूची भी मांगी है जिनके आसपास मोबाइल टावर लगे हुए हैं। रिहायशी क्षेत्रों में मोबाइल टावर लगाने की बहस इन दिनों जोर पकड़ती जा रही है। मनमाने ढंग से ये टावर लगाए जा रहे हैं, जिससे स्कूल के भवनों को उसका नुकसान झेलना पड़ रहा है। ऐसे में अब इस बारे में सख्त दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। शहरी क्षेत्रों के स्कूलों के आसपास रिहायशी इलाके हैं, यहाँ पर मोबाइल टावर लगे हुए हैं। निदेशक उच्चतर शिक्षा ने कहा है कि स्कूलों में इन नियमों का सख्ती से पालन करें। चलते चलते में नजर डालेंगे आज की कुछ और मुख्य घटनाओं पर। सुंदरनगर में तूफान के कारण पहाड़ी से गिरने से ग्रामीण की मौत, तेज आंधी ने बरपाया कहर। नालागढ़ में बाईस झुग्गियां राख, कई मवेशी मारे गए, लाखों का नुकसान। पालमपुर के दहन में करंट से झुलसा लाइनमैन, टांडा मेडिकल कॉलेज में चल रहा उपचार। himachal में चलेगा तूफान, येलो अलर्ट जारी, बारिश ओलावृष्टि के आसार। दर्शकों, आज के न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। बने रहिए divyahimachaltv के साथ।